प्रिय विद्यार्थियों, हमने अपनी पूर्व वीडियो में बेरोजगारी के स्वरूप एवं बेरोजगारी के कारणों का अध्ययन किया था। भारत में बेरोजगारी के क्या दुष्प्रभाव रहे उसका अध्ययन आज हम करेंगे। भारत में आर्थिक विकास का उद्देश्य देश के भौतिक साधनों तथा मानव शक्ति साधनों के समुचित विदोहन से आर्थिक समृद्धि एवं संपन्नता का मार्ग प्रशस्त करना है। मानव उत्पत्ति का सजीव साधन और साध्य दोनों हैं। अतः मानव शक्ति का लाभपूर्ण एवं समुचित उपयोग राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक तथा मनोवैज्ञानिक सभी दृष्टियों से महत्वपूर्ण है। बेरोजगारी से समाज का नैतिक पतन होता है। जो समाज व्यक्ति की जीविकोपार्जन की व्यवस्था नहीं कर सकता, उस समाज के प्रति उससे भी, उसके भी क्या कर्तव्य रह जाते हैं। भूखा क्या नहीं करता वाली कहावत चोरी, डाका, वेश्यावृत्ति, अपहरण आदि अनेक सामाजिक अपराधों को चरितार्थ करती है। इस प्रकार बेरोजगारी का जो दुष्प्रभाव थे वो भारत पर पड़े। बेरोजगारी के आर्थिक दुष्प्रभाव, सामाजिक दुष्प्रभाव, नैतिक दुष्प्रभाव, राजनीतिक दुष्प्रभाव भारत पर पड़े। सबसे पहले हम बेरोजगारी के आर्थिक दुष्प्रभावों का अध्ययन करेंगे। बेरोजगारी के आर्थिक दुष्प्रभावों में सबसे पहले था कि बेरोजगारी में व्यक्ति की आय का स्रोत समाप्त हो जाने से क्रय शक्ति कम हो जाती है और क्रय शक्ति के अभाव में रोजगार का प्रमुख तत्व प्रभावपूर्ण मांग कम हो जाता है। प्रभावपूर्ण मांग कम होने से विनियोग कम हो जाता है और लाभ भी कम हो जाता है। ऐसी स्थिति में मंदी और बेरोजगारी बढ़ती हैं। तो आर्थिक निर्धनता और निम्न जीवन स्तर, बेरोजगारी के कारण आय ही समाप्त हो जाती है और गरीबी बढ़ती है। शोषण तथा ऋणग्रस्तता से बेकार व्यक्ति निर्धनता के चंगुल में फंस जाता है। निर्धनता में क्रय शक्ति की कमी और निम्न जीवन स्तर का कारण बनता है। यही कहना पर्याप्त है कि बेरोजगारी से निर्धनता बढ़ती है। मानव शक्ति का अपव्यय, इसमें मानव शक्ति जो कि विश्व की सबसे मूल्यवान पूंजी है, उसका अपव्यय एक तरीके से होता है। अर्थात मानव शक्ति लग तो जाती है लेकिन उसको उसकी योग्यता के अनुसार कार्य नहीं मिल पाता है। आर्थिक विषमता में वृद्धि, बेरोजगारी में एक और तो बेरो बेरोजगार व्यक्ति जो होता है वो निर्धन हो जाता है और दूसरी ओर काम पर लगे व्यक्ति आय प्राप्त होने से आर्थिक समृद्धि की ओर अग्रसर होते हैं। ऐसी स्थिति में धनी अधिक धनी और निर्धन अधिक निर्धन होते जाते हैं। ऋणग्रस्तता में वृद्धि। बेरोजगारी का सामना करने के लिए बेकार व्यक्ति अपने एवं आश्रितों के पालन के लिए ऋण देते हैं और ऋणों पर ऊँची ब्याज दरें वसूलते हैं। इस प्रकार ऋणग्रस्तता बढ़ती है। आर्थिक शोषण तथा औद्योगिक संघर्षों को बढ़ावा। श्रम की नाशवान प्रकृति होने से उसकी पूर्ति अधिक होने से मोल भाव करने की क्षमता घट जाती है। ऐसी परिस्थिति तथा पूंजीगत लाभ उठाने की चेष्टा करते हैं व कम मजदूरी तथा अधिक समय तक काम लेने की प्रवृत्तियों से श्रमिकों का शोषण करते हैं। संतुलित विकास एवं तकनीकी प्रगति का मार्ग अवरुद्ध होना। देश में बेरोजगारी फैलने से आर्थिक मंदी जो होती है, वो प्रभावपूर्ण मांग की कमी की ओर रुख करती है। इससे मूल्य गिरते हैं और विनियोग हतोत्साहित होते हैं। स्वाभाविक रूप से आर्थिक विकास की गति धीमी पड़ जाती है और बेरोजगारी से औद्योगिक संघर्षों को बढ़ावा मिलता है। सामाजिक एवं नैतिक दुष्प्रभाव। बेरोजगारी के सामाजिक और नैतिक दुष्प्रभाव भी बहुत भयंकर होते हैं। बेरोजगार व्यक्ति समाज में अपना विश्वास खो देता है और विध्वंसक गतिविधियों की ओर अग्रसर होता है। बेरोजगारी में जब व्यक्ति भुखमरी, रोग, शारीरिक दुर्बलताओं का शिकार होता है और कष्ट भोगता है तो वह समाज में चोरी, डकैती, अपहरण, आत्महत्या जैसे कुकृत्यों को अंजाम देता है। सामाजिक अपराध भी बढ़ते हैं। निर्धन व धनी व्यक्ति के बीच जो खाई है, वो वर्ग संघर्ष को भी बढ़ावा देती है। इसके राजनीतिक दुष्प्रभाव देखें तो बेरोजगारी से जनता में क्योंकि असंतोष और निराशा की भावना उभरती है तो ऐसी स्थिति में तोड़ फोड़ विध्वंसात्मक गतिविधियाँ बढ़ती हैं और आ, समाज के भावी राजनीतिक स्थिरता को खतरे में डाल देती हैं। शिक्षा एक ओर तो व्यक्ति में जागृति उत्पन्न करती है, दूसरी ओर शिक्षितों की जो बेरोजगारी है वो जनता में क्रांति पैदा करती है और राजनीतिक व्यवस्था को खतरे में डाल देती है। इस प्रकार बेरोजगारी के जो दुष्प्रभाव हैं वो वो मानव शक्ति पर अपना बहुत ही कठोर प्रभाव डालते हैं और इसके आर्थिक, राजनीतिक और सामाजिक जीवन को अस्त व्यस्त कर देते हैं।